हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। रोज़ रोज़ सुबह सभी सोचते हैं कि ऐसा तो क्या बनाएँ कि जल्दी भी बन जाए और हेल्दी भी हो। तो आज मैं आप सबके लिए ऐसी ही रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, लेकर के आई हूँ दोस्तों। सूजी के अप्पे और साथ ही साथ पुदीने की टेस्टी चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों। आप इस रेसिपी को तो बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन मेरा दावा है कि अगर आपने इस रेसिपी को इस तरीके से बना करके देख लिया, एक बार मेरे तरीके से बना करके खा लिया, तो आप ज़िंदगी भर इसी तरीके से अप्पे बनाना चाहेंगे और इसकी चटनी भी इसी तरीके से आप इसके साथ में खाना पसंद करेंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं Mamta, evergreen foods with Mamta में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूं। चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ कप जो है दही लिया है और ये हमारे घर की फ्रेश दही है। इसे जो है मैंने यहाँ पर डेढ़ कप लिया है दोस्तों, और साथ ही साथ डेढ़ कप मैंने यहाँ पर रवा लिया है, सूजी ली है और इसे भी हम इसमें डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। ये एकदम महीन वाली सूजी है, आप एकदम रवा जो है महीन वाली जो सूजी आती है उसी का इस्तेमाल करिएगा, उससे अप्पे जो है बहुत ही टेस्टी बनते हैं दोस्तों। और देखिए इसमें मैंने आधा कप और डाला है, यानी डेढ़ कप मैंने दही लिया है और डेढ़ कप ही इसमें मैंने रवा भी डाला है, सूजी भी डाली है। अब इन दोनों को हम मिक्स कर लेते हैं। अगर बैटर आपका गाढ़ा लगे तो इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा। यहाँ पर बैटर थोड़ा गाढ़ा दिख रहा है, इसमें मैंने दही वाले कप में ही थोड़ा सा पानी डाल के ले लिया है। अब इसे हम फिर से मिक्स करेंगे। एक स्मूथ बैटर इसमें रेडी हो जाना चाहिए दोस्तों। देखिए हमारा बैटर एकदम परफेक्ट है। अब इसे हम ढक करके पंद्रह मिनट के लिए ढक करके रख देंगे, क्योंकि सूजी का फूलना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों, इसलिए हमें ढक के रखना ही पड़ेगा। अगर आपको अर्जेंट है बनाना तो आप इसमें इनो डाल करके आप इसे तुरंत भी बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर बैटर थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसमें और पानी डाल रही हूँ। एकदम अच्छा इसका बैटर हमको बना करके रेडी करना है। देखिए बैटर अब रेडी है, मैं आपको उठा करके दिखा रही हूँ। देखिए इस तरीके से रहना चाहिए, ना तो बहुत पतला रहना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा ठीक रहना चाहिए ये। अभी देखिए इसे हम थोड़ा सा और मिक्स कर लेते हैं चला करके। अब इसमें हम अपने पसंद से कोई भी vegetable जो आपके पास हो, ज़्यादातर हमारे घर में जो है प्याज और टमाटर ही रहते हैं, और तो इसे ही हम आज डाल करके बनाएंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़ी साइज़ की टमाटर ली है और यहाँ छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, प्याज लिया है और थोड़ी सी मिर्च ली है, हरी मिर्च, और जो है हरी धनिया लिया है और थोड़ा सा कड़ी पत्ता लिया है। अगर आप बच्चों के टिफ़िन में इसे बना रहे हैं तो इसमें हरी मिर्च आप स्किप भी कर सकते हैं। कड़ी पत्ता थोड़ा सा आप ज़रूर डालिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों। और यहाँ पर मैं कैंची से काट करके छोटे छोटे टुकड़ों में करके इसे हम डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी बैटर को अच्छे से मिक्स जब हो जाए तो लास्ट में हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप पहले मत डालिएगा क्योंकि इसमें हमने दही डाला हुआ है। नमक डालने से फिर दही का जो टेस्ट है वो थोड़ा बिगड़ सा जाता है, इसलिए जब आपको बनाना हो तभी आप इसमें नमक डालिएगा, आपका बैटर एकदम परफेक्ट रहेगा। यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार नमक लिया है और एक चम्मच, एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर तेल डाला है। तेल आप थोड़ा सा डाल दीजिएगा इसमें ज़रूर बैटर के अंदर, इससे आपका बैटर जो है बहुत ही स्मूथ बन करके रेडी हो जाता है और अप्पे जो है काफ़ी समय तक फ्रेश बने रहते हैं। अब देखिए इसे हम अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। चम्मच से उठा करके आपको दिखा रही हूँ, देखिए कितना अच्छा ये रेडी हो गया है। अब अप्पे मेकर लेंगे और उसमें हम तेल लगा लेंगे या फिर घी लगा लेंगे और थोड़ा थोड़ा बैटर लेकर के हम सारे जो है खानों में भर देंगे। और बहुत ही ईज़िली ये रेसिपी दोस्तों बन जाती है और बहुत ही ईज़िली बन करके रेडी हो जाती है। घर में भी सबको बहुत पसंद आती है ये, बच्चों को तो खासकर बहुत पसंद आती है, बहुत टेस्टी लगती है। आप अपने पसंद से कोई भी वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं, जो भी आपको ब, आपके बच्चों को पसंद हो या घर में जो है। अब देखिए हमारा पाँच मिनट के बाद अप्पे जो है नीचे से सेक गए हैं। अब ऊपर से हम थोड़ा सा तेल लगा देंगे और तेल लगाने के बाद इसे हम पलट देंगे। पलट करके दोनों साइड से इसे सेकना है दोस्तों और अच्छे से जब ये आप सारे अप्पे हमारे पलट जाएँगे तो इसे हम ढक करके वापस से पाँच मिनट के लिए सेक लेंगे। ढकने से ये काफ़ी जल्दी पक जाते हैं, इसीलिए हमें इसे ढकना ज़रूरी है। तब तक चलिए हम अपनी टेस्टी सी चटनी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मुट्ठी धनिया लिया है, धनिया पत्ती, और एक ही मुट्ठी मैंने यहाँ पर पुदीने की पत्ती ली है। तीन से चार हरी मिर्च लेंगे, अपने जितना आपको तीखा रखना है उस हिसाब से। एक मैंने बड़ा साइज़ का टमाटर लिया है, उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था, पहले से ही काट के रखा था। और तीन मैंने यहाँ पर लहसुन की कलियाँ ली है और एक पिंच अदरक का टुकड़ा लिया है। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इन सब का एक बढ़िया सा पेस्ट, दरदरा पेस्ट दोस्तों बनाइएगा इसका। अप्पे के साथ में दरदरी चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों। देखिए हमारी चटनी एकदम परफेक्ट रेडी है, देख करके ही मुंह में पानी आ गया मेरे तो। और देखिए यहाँ पर फूले फूले हमारे अप्पे भी रेडी हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं दोस्तों। आप इस रेसिपी को इस तरीके से ही बना करके एक बार देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा और घर में भी सब बहुत तारीफ़ करेंगे आपकी। सुबह सुबह आप इसे बनाएंगे, बहुत ही जल्दी से ये बन करके रेडी भी हो जाता है, काफ़ी कम टाइम में बन जाता है और काफ़ी हेल्दी भी होता है। देखिए यहाँ पर मैं दूसरा भी अब डालने जा रही हूँ बैटर। इसी तरीके से हम दूसरा भी डाल देंगे बारी बारी से। और गैस को एकदम स्लो रखना है दोस्तों, स्लो आंच पे ही हमें इसे पकाना है। आप हाई मत करिएगा, नहीं तो आपके जो अप्पे हैं वो नीचे से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे हो जाएंगे। आपको एकदम स्लो आंच पे इसे रखना है और स्लो आंच पे ही आपको पकाना है। देखिए ये वाले भी अप्पे हमारे बन करके रेडी हो गए हैं। सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं इन्हें, पाँच से आठ मिनट सिर्फ लगते हैं। एक एक बार में आपके इतने सारे अप्पे बन करके रेडी भी हो जाते हैं दोस्तों।
देखिए सारे अप्पे हमारे बन करके रेडी हो गए हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो दोस्तों तो इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। आपको बहुत ही अच्छी अच्छी टेस्टी टेस्टी आपको इजी तरीके की रेसिपी मिल जाएगी आपको मेरे चैनल पर। बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.